याद रखना इंसान की तृष्णाएं इच्छाएं ऐसे हैं एक शान्तों की दूसरी फिर जनम ले लेगी दूसरी शान्तों की तिसरी फिर जनम ले लेगी हमेशा शान्त होने का नाम नहीं लेती है इसलिए हर बार मन की इच्छाएं पूरी मत करो जितनी पूरी करोगे उतनी और बढ़ती जाएंगे, कभी-कभी मन को शांत भी कर लेना चाहिए, डाट डपट करके उसको शांत कर लेना चाहिए, आप लोगों ने अकबर का नाम सुनाएं मेरे भाई बेनों, सुनाएं न, अकबर के पास एक बकरा था, एक बार बकरे को सभा में लेके आए अकबर, और क जाने वाले की, सारे लोग विचार कर रहें कि बकरे को हम ले जाएं और हम इसको धपा के लाएं और स्वार्ण मुद्राएं प्राप्त कर लें, एक दिन मेरे भाई बेनों एक मंत्री का नंबर लगा, वो बकरे को ले गया, ले जाकर के खूब घास खिलाई, खिला ता गया खिला ता गया, खिला ता गया, शाम हो गई, फिर बकरे को सभा में लाएं कहा कि शैन्शा मैंने आपके बकरे को धपा दिया, कहा कैसे मानलों कि ये धाप गया है, परिक्षा होगी, कहा ले लो परिक्षा, बकरे के आगे मेरे भाईवे नो थोड़ी सी घास रखिए गया, बकरा लाल चीता देखते ही खा गया, कहा अभी तो ये धपा नहीं, धाप गया होता तो खाता क्यों, अभी ये धपा नहीं है, अब दूसरे दिन दूसरे मंत्री का नंबर लगा, वो बकरे को ले गया, उसने विचार किया, राजा का बकरा को इस्सो की घास थोड़ी है, त साम तक तो अच्छा मोटा ताजा कर दिया, संध्या के समय जैसे ही बकरे को ले गए, कहां कि शेहिंशा बकरा दाव गया, कहां नहीं, परिक्षा होगी, ना ले लो परिक्षा, बकरे के सामने थोड़ी सी वेरे बाई में नो घास फिर रखी गई, बकरा लाल जीता फिर खा खिलाता गया, खिलाता गया, मेरे बाई बेनो बकरा भी बड़ा आनन्दित हो गया कि दो दिन तक तो घास और आर्थ तो परमात्मा की कैसी करपा होई सुखे में बे मिल रहे हैं, खूब काजु बदाम खाए, शाम तक तो पेट भी फूल करके पेटारे जैसा बड़ा हो ग गया, बकरे को ले जाकर के सुखे से पहाड पर बांद दिया, जहां घास तो चड़ो घास का तिन का भी मौजुद नहीं था, दिन भर भूका रखा बकरे को, बकरा तो विचारा परेशान हो गया, विचार कर रहा है कि हे प्रभू ये कैसे दिन दिखा रहे हो, तिन दिन त गया था, वो भी पिचक गया और हड़िया सामने दिखने लग गई, जैसे ही संध्या का समय हुआ, बकरे को ले जाने का समय निकट आने लगा, बिरबल ने उसके सामने थोड़ी सी घास रखी, बकरा विचार करने लगा, चलो दिन भर हत्यारे ने भुका रखा, पर शाम को खिला तो रहा है, जपट करके मेरे भाई बेनो, खाने ही वाला था वो घास, पीछे से टंडे की एक मारी, सामने जब भी घास रखी वो खाने जाता है, पीछे से टंडे की एक मारता है, फिर घास खाने जाता है बकरा, पीछे से टंडे की एक मारता है, बिरबल, अब उसके सारे मंत्री बड़े हस रहे हैं बकरे के सामने मेरे वाइबेनों अकबर ने थोड़ी सी घास रखी बकरे को भूख तो बड़ी लगी थी लेकिन टेडी नजरों से देखा विरबल पीछे डंडा लेकर खड़ा है विचार किया खाऊंगा तो मारेगा इसलिए डर के मारा खाना तो छोड़ो उसके सामने देखा भी नहीं इधर अकबर को लगा कि बकरा धाप गया है इसलिए सारी स्वान मुद्राएं मिल गई बिरबल को अब यहाँ पर इस कथानक का मतलब क्या है हमारा मन उस बकरे की तरह है पहले दिन सुखी घास डाली तो दूसरे दिन हरी चाहेग कभी कभी वो बिरबल का डंडा दिखा करके उसको शांत भी बिठा लेना चाहिए लेकिन कहा